वाहिगुर्ची का खालसा वाहिगुर्ची की फते अजाबी आडियो बुक यूट्यूब चैनल सुन रहे सारे सरोतियानों मेरे मनेंदर कौरवलों प्यार परी साच्छी का अजसी किताब शुरू करन जा रहे हैं जिस्ता सिरलेख है तिजे कलूका रेतों बाद सिखांदी सिदान तक केराबंदी लेखक सरदार अजमेर सिंग हतली जिल्द बारे वीमी सदी दे आखरी दहाक्यां दुरान लड़े गए लहू वीट में सिख संग अर्षदा बहुपूर्ती विशलेशन करन दा हतला कार्ज प्रतिबाशाली सिख विदवान स्वर्गवासी सरदार जिग जी सिंग दे आदेश ते अशीरवाद नाल 1997 वे चहुन तक तेन जल्दा चाप चुकिया हन करम अनुसार चौथी जल्द विच 1984 दे कलूका अर्यव परंत लड़े गए सिख खाड कू संग अर्षदा लेखा जोखा कीता जाना सी परहे कार्ज अरंब कार्दियां ही एक अड़ाउनी आ गई आदुनिक युग दियां सारिया वड़ियां समाजी राजसी लेरां दा एक लच्छन सांजा है कि आम नेम वज्जों इना लेरां दी अगवाई सबंदत समाज दे बुद्धिमान तब के वलों कीती जान दी है बुद्धिमान तब का ही है जड़ा संगर्षदी कल्पना कार्दा इस देली विचारां दी जम लाजा अर्ब बहार तक इतिहास दी हरेक वड़ी लहर उत्ते एहे नेम निर्वेगन लागू होंदा है पर सिख खाड़कू संगर्षदे मामले विच एहे नेम पांग होया पर तक नजर आ जानदा है इस संगर्षदे समुच्चे अमल दुरान सिख बुद्धि जीवी वर इवर्स्टियां कालजां दे प्रोफैसरां लेख कां साहितकारां कानून दाना संपाद कां पत्रकारां आते सेवा कार्ए जयां सेवा मक्त हो चुके सेवल ते फौजी अफसरां आदी दे वड़े हिस्सेयां ने सिख संगर्ष प्रती जां ता बे वास्ती पर गटाई अते जहां विचारां दे पदर तेस्दा सरगर्म वरोध किता सिख संगर्ष दे हक विच डटन वाले सिख बुद्धी माना दी गणती मूड़ों ही थोड़ी सी जेहा दुर्पाग क्यों वापरिया ते सिख संगर्ष उते इस दे के हो जहे ना पक्खी असर पए इना सुआला नू मुखातब होए बगैर सिख खाड़कू संगर्ष दा सही ते संतुलत विचलेशन काव सकना उकका ही संभव नहीं हथली जिल्द दी तजवीज इसे एहसास विच्चों पैदा होई सिख संगर्ष प्रती सिख बुद्धी मान तबके दे नाकार्त में करवईये नू केडे तथा ने निर्दारत ते प्रबावत कीता इस सुआल दा कोई एक हेरा उत्तर दे सकना संभव नहीं है हर एक गुंजलदार वरतारे वांगों एह अनेका तथा व्यक्तिगत नैतिक कमजोरियां तो लेके सिदान तक चुकावा तक दे रड में असरदा सिटा है पर विश्रेशन दे नुक्ता नजरतों सब नालों एहम ते फैसला कुन फैक्टर विचार पर नाली है सामराजवाद ते बस्तिवाद दे वरतारे नो केवल राजसी गलबे ते आर्थिक लुट खसोट तक सीमत करके नहीं विख्या जा सकदा राजसी गलबे आर्थिक लुठ खो दे नालो नाल पच्छमी सामराजी ताक्ता ने अदिन मुल्काँ ते अपना ज्ञानात्मक गलबा वी कायम किता पर जिते राजसी गलबे ते आर्थिक लुट खोदे मामले विच खुलम खुली तक के शाही वर्ती गई उते पूरब दे लोकाउं ते पच्छमी ग्यान परबंद दी जकड ते सर्व पर दांता स्थापत करन दा सलसला अचोपले टंगानाल चलिया बस्तिवादी देशां दे पच्छमी विद्या ग्रहन करनवाले बुद्धीमान वर्गा ने जिते राजसी खेतर अंदर बस्तिवाद दा तिखा ग्रोध किता उत्थे उनाने बौधिक पद्दर ते पच्छम दी सर्व उच्चता कबूल कार ले उनाने पच्छमी ग्यान परबंद दा सहज रूप विच आत्मी करन कार लिया इस कारके बस्तिवाद दे खात में तो बाद इना देशां दर मूल रूप विच पच्छमी नमुने दे राज नेशन स्टेट स्थापत करन दी सेध तारन कीती गई यते राज करन दी बस्तिवादी टंगादी रीत दा वफादारी नाल पालन किता गया जिस दा ठोस पाव लोकादी या लोडा नालो राज नेशन स्टेट दी सरख्यावाद एहम बन गई इह राज दा श्रोमनी सरोकार बन गया ते समंतवली राज दे रवाइती संद वसीलेया दे नालो नाल ग्यान दे हथे आदी परवीन वर्तों करन अर्थात गलबा पाउन काईम रखन ते इसनों उचित ठहराओ ले ग्यान दी प्रभावशाली संद वज्जों वर्तों करन दी राज की जुक्त अपनाईगी इस विच बुद्धिमान वर्ग दी केंदरी पूमिकादा ताथ स्वै पर तक है बुद्धिमान वर्ग ही है जेडा ग्यान दी रचना करन तों लेके इस दा व्यापक पैमाने ते परचार परसार ते संचार करन विच निरनाय का रोल न ब एहे अमल सारल पद्रा नहीं हुंदा एहे तिखे विरोधा ते टकरावा राही अगे वाददा है कारण एहे की नवा ग्यान परबंद पैले ग्यान परबंद नो उखेड के ही स्ताफत हो साकदा है पैले ग्यान परबंद नो खेडन दा मतलब उस दे जिसम पाव उसनो संबालन वाली अते खुद उसकोडों जीवन ग्रहन करन वाली सब्याचारक परंपरा नो तबाह करना है इस तरीके नड ग्यान सब्याचार दी लडाई विच ते हत्यार बांदा है केडा ग्यान परबंद केडे वर्ग जां वर्गां दा हित पूर्दा है अते इस दी सर्ब पर दांता स्थापत करन लेके हो जह सादन ते विदियां अपनाया जांदियां हन इस सोजी तो बगैर कोई वी पाईचार अपने सब्याचार दी राखी नहीं कर साकदा हथली जिल्द दे पहले कांड विच सिख कौम लई कातक साबत हो रहे आदुनिक ग्यान परबंद दे परमुक संकल्पां दी निशान दे ही करन दे नालो नाल एहे दरसोन दा यतन किता गया है कि संकल्प ते पर वर्ग किस तरीके नाल पारत अंदर हिंदू बहुगिनती वर्ग दा राजसी ते सब्याचार के गलबा स्थापत करन ते इसनो बरकरार रखन विच मददगार बान रहे हैं नाल ही एहे गलवी दरसाई गई है कि स्वर्ण जाती हिंदू वर्गा ने आपनी मूल फितरत अनुसार कुझकु पच्छमी संकल्पां जिमिराश्ट्रवाद ते तरम निर्पेख वाद सेकुलरिजम नू ब्रामन वादी पुठचाड के अपने हितना दे अनकूल कार लिय पच्छमी आदुनिक फलस्फेदा जनम ते विकास पच्छम दी विशेश सब्याचारक स्थेती विच्चों होया इस अनुसार विशेश संकल्प ते परवर्ग साजे गए एहे परवर्ग निश्चित कारदते गए इना राही निचोड कड़े गए सिदांत सर्जे गए पर पेक निश्चित किते गए अते सूतर स्थापत ते पच्छरत किते गए इना ग्यानात्मिक परवर्गां राही दूसरे सब्याचारानू परवाशित किता गया जेडियां ग्यान पर नालियां होरना थामा ते पच्छम नालों मूडों ही वक्रियां सब्याचारक स्थतियां विक्चों जनमियां ते विक्सत होईया उनानू पच्छमी संकल्पां ते परवर्गां दी रोशनी विच पड़ तालिया अंकेया निंदयया अनकारिया गया इस अनल एह संकल्प ते परवर्ग पूरभी समाज्जाहacam ते पच्छमी गलबे द संद बणगय एह ग्यान दे खेतर अंदर अन्या ते जुलम दे हत्यार बाण गे इना दे जरीये रवाइती ग्यान परबंदां दा कात किता गया हतली जल्द दे तीजे कांड विचे सिख्विदवाना दे हवाले नाल एह अपागा तत दरसाया गया है कि जदो अन्यादा शिकार होन वाले समाज़ां पाइचारियां दे ही कुलीन वरगां ते बुद्धी मानना वलों जाबर तेरदे ग्यान परबंद दा आत्मी करन कारलिया जान्दा है ता मजलूम तेरली अपने हित्तां दी रख्या करन दा कार्ज किनना दूबर हो जान्दा है आधनिक पच्मी चिंतन अंदर नेशनलिजम ते नेशन स्टेट ने सर्ब स्रेश्ट सद गुना दी पदवीतारन कार ली है एहे पूजनिक बण गई हान हार चीज दा मुलांकन इना अनुसार कית जान्दा है इना अनुसार पेढ़े तो पेढ़ा अना चार कीता ते उचित ठहराया जान्दा है बस्तिवाद, नाजीवाद, ते फाशिवाद वर्गे, जुल्मी वर्तारियां दी पैदाइश इना विच्चों ही होई सी संसार पारंदर, फैडली, कोजी, हिंसा, कतलो गारत, ते नसल कुशियां दी जड इना अंदर ही लगी होई है एटम बंबां ते ड्रोना दी काड पिछे इना दी प्रेरिक शक्ती ही का मकारदी है श्रीदरबार साहिब उते फाशी हमला इत्थों ही निकले असी जिमें की दूसरे कांड विचे दरसाया गया है इना तो प्रेरत होके ही सिखा दे जिस माननी कतला दे नाडो नाड उना दा ग्यानात्मक कतल किता गया तीजे कांड विचे सिख विदवाना दी नकारत्मिक पूमिका दे वर्नन तों एहे तात्थ साफ उजागर हो जान्दा है कि अजोके समें अंदर पंथक चेतना नू सापतों वड़ी टा इना संकल्पा ते परवर्गा ने ही लाई है चौथे ते पंजवे कांड विचे ठोस वालया नाड इहे तात्थ परमानत किता गया है कि सिख पुद्धी मान तबके नू इना संकल्पा ते परवर्गा दी गरिफ्त विच लैन विच किने व्यापक व्योंत बद ते जथे बंदक यतन किते गए चेमे कांड विच्चों इहे तत्थ पली पांथ रूप मान हो जान्दा है कि पारदियां खबे पकी ताक्तां दे सिदान तक कुरायां दी जड राश्ट्रवाद ते नेशन स्टेट विच उना दी अन्नी शर्दा विच लगई होई है सब्याचार दे मुकाबले विच नेशन स्टेट नू पर मुखता देन वाले सिदान तक नजरिये नाल सब्याचारां दियां समस्यावा नू सही रूप विचे समझ सकना ते इना प्रती विबेक्शिल ते समवेदन शील पहुँच अपनोनी उका ही संभव नहीं है इस सिलसले विच आशीश नंदीदा एह सिदान तक कथन बेहद एहम है कि स्टेट मुखी विशलेशन आत्मक परवर्गा नाल आयत उल्ला खोमीनी ते संत जर्नाय सिंग पनरावाले दी योग व्याख्या नहीं किती जा सकती पंजाब दियां खबे पकी ताक्ता ने इत्थे ही खता खा दी है इस सिदान तक विगाड ने उननु राजिसी ते नैतिक खुआरी दे रापादता है सत्मे कांड विच आदू निक्ता दे पुजारियां दे बुलंद बाग दावयानू दलील ते समाजी यथारत दी कसवटी नाल परख्यां पडचोलेयां ते नकारया गया है इस नाल पच्मी ग्यान परबंद दी उत्तमता दा परम चकना चूर हो जान्दा है तीजे कांड विच कीते वर्नन्चों पाठक पली पांत अनुमान ला सकते हन की पार्ती फोजवलों श्री दरबार साहे बुते कीते गई वैशी हमले तों बाद सिख कौम दी आन ते शान दी रख्या करन ले पार्ती राज दे खिलाफ लहू डोलमा संगर्श करन वाले जु चरना प्यासी इस तों सिख जुजारू लहर दी सेफ्ट ते इस दियां अंतर जात सीम ताइया दा सही अनुमान लाया जा साकदा है अजमेर सिंग मीती दासमई दोहजार पंद्रा ग्यान गल्बे दासंद पारत दे हिंदू हुकमराना ने एहे हकीकत चंगी तरां पांप लई सी के 1984 दे कलूकारे उपरांत सिखा अंदर अपनी विलखन हस्ती नू बचौन दी जो परबल तांग पैदा हो गई सी उस नल उना अंदर अटालत और ते राजनी तक खुद मु करन लई दो सांगी रणनीती अपनाई जित्थे उनाने सिखा दे रोनू काबू करन लई स्टेट दी दबाव शक्ती ते फनाकारी समरत्थानू व्यापक ते खौफनाक पैमानने उत्ते हरकत विचले आंदा ते सिखी दी आन ते शान दी रख्या करन लई संगर्षदा रा पावना दा बीजनाश करन लई सर बंगी व्यापक ते जथे बंदक से दान तक महिम लामबंद किती गई विशलेशन दे नुक्ता नजर तों एहम ते हरानी वाली गल इह वापरी के बहुत ही अलग लग विचार तारक मिजाज वालियां राज सी ते रां जेडियां वैसे एक दूजे दियां कटड़ विरोधी मनिया जान दियां हन इस महिम विच इको जिन्नी पर चंडता ते सांज पावना नाल शामल हुएं उदार पंथी लिबरल ते हिंदू तवी ताकतां दा सिख विरोधी रुखतां सौख नाल समझ विच आ जान दा है प्रंतू खबे पक कि ताकतां जिननु आम तोर ते स्थापती दा विरोधी पक तसवर किता जान दा है उना वलों इस मसले ते पार्ती राज नाल नंगी चिट्टी पाई वाली दा पैंतड़ा तारन कार लेना साधारन जही गल नहीं खबे पक्खियां दे इस गंबीर सदान तक कुराहे दे विचारता रख कारना दे निशान दे ही करनी जुरूरी है प्रंतू सिख कौम लई वदन मोशी वाला ताथ एहे है कि आदुनिक पच्चमी ग्यान पर नाली दे मुरीद सिखी बुद्धी जीवियां खास कार के यु सिख बुद्धी जीवियां वलों निबाई इस निशेद मई पुमिकादी सदान तक व्याख्या की हो साक्दी है हतली रचना मुक तौरते इना ही सवालानों मुखातब है परसिद समाज शाष्टरी आशीश नंदीदा केना है मुलकादे जीवन अंदर कुछ दौर अजेहे आउंदेहान जदो हुकमरान राजसी वर्ग अलोकिक हद तक सदान थीन हिंसक अते चाल बाज बन जानदा है अजेहे मौके सत्तादा टांचा सर्फ जमात अते जात वर्गियां समाजी दर्जा बंदियां उते ही नर्बर नहीं हुंदा सगों एहे जन तक जीवन दी पारू विचारतारा दी वी टेक हासल कारदा है एहे विचारतारा मुक्तारा दी राजसी सरगर्मी उते नैतिक पड़दा तान दी है वद एहम गल एहे की जन तक जीवन दी एहे विचारतारा राजवलो नैतिक उलंगनावा लई थां बनाओ दी यते ना नो असोस नाक पर वड़ी नेकी लई अती जरूरी समझाते आं द दी है जो तो किसे मुलकंदर राजनीती दा अजेहा सब्याचार ठोस सुरूप ग्रेहन कारलेंगदा है ता इलम सत्ता दी चाबी बन जानदा है इना परचलत अर्थां विच नहीं के इलम ही सत्ता है बलकि इना असदारन अर्थां विच के मुख रूप विच ग्यानात्मि परवर्गां श्रैनिया दे जर्ये गलबा पाया काईम रख्या ते उचित फैराया जानदा है तीज्जे कलुकारे तो बाद पार्ती हाकमावलों सिख कौम नू सिदान तक तौर ते निहथा ते निताना करन ली चलाई गई सिदान तक मुहमदे खतरनाक खासे ते विनाशक सारी असरा नू समझन ली आशीश नंदी दी उपरोक्त टूक कुंजी महिया कर दी है इसकार के इसनू तुर गहराई विच्छ समझना जुरूरी है नेशन स्टेट अंदर कट गिंतियां दियां तक दीरा आधनिक राश्टर राज्या नेशन स्टेट्स दा पुराणे जमा तौर ते जिस्मानी दबाउ शक्ती उत्ते पुर करो देसं उथ आधनिक राज व्यक्ती दी था में मैं विचार केंदृ यस दा पाव एह की राज दी स्थर्था ते सरख्या किसे व्यक्ती विषेश प्रती वफादारी उत्ते नर्बर नहीं कर दी बल्कि विषेश विचारता रहा है जडी नेशन स्टेट दे अग्वां दे सनमुख राज दी जू अंदर वास्दे सारे लोका नू इको एक हैरी कौम दे संचे विच्टा लंदा राज सी टीचा मिथदी है। विच खतम कर दिता जान्दा है अते जां सैजे सैजे राष्ट्री मुख तारा बहु गिंदती लिए वर्ती जान्दी संकेतक शब्दावली विच जजब कार लिया जान्दा है। जान्दा आसरा तक दे हन। ओहो विरोध नू करूरता नाल कुचल देंडा हिंसक रुख अक्तियार कार लेंदी हन। राज दी हनसा नू राष्ट्र दे हिता लिए जरूरी कै के वाजब ठहराय जान्दा है। देश दे लोका नू देश पगत नागरिका वज़ों राज दी हनसा नू बरदाश्ट करन इस दी हमायत करन इस नू जरूरी बुराई वज़ों सेहन जान नजर अंदाज करन ली रजा मंद ते प्रेरित किता जान्दा है। उना अंदर देश ली कुर्बानी दा नजरिया ते जजबा पैदा किता जान्दा है। राज दी सुर्ख्या होंदा है। republican राज दी सैनिक सम्रत्था विच लगातार वादा किता जान्दा है। राजी दी शैनिक शक्ती विच वादा करनने नालोग नाल सभ्य चारक मनसूबा बंदी दे जरिये सभ्य चारक एक रूपता हासल करनने व्यापक यतन किते जान्दे हैं आदनिक राज़ां दी स्थर्था ते स्रख्याली देश दे लोकां दे जीवन नू राज दी विचारतारा दे अनुसार ताल्या जान्दा है इस विचारतारा नू समाजिक ते राश्ट्री जीवन विच अमली रूप देन लई कुछ बुनियादी नियम तै कीते ते सक्ती ना लागू किते जान्दे हन इस मंतव लई सविदान साबतों असरदार वसीला बनदा है सविदान राश्ट्री विचारतारा नू अमली रूप देन वारा दस्ता वेज होंदा है जेड़े अधर्ष ते कद्रा कीमता सविदान विच दर्ज हो जान्दियाँ हन समाज दियां समाजी ते राज सी संस्थामा उना अनुसार ही सरजियां ते तराशियां जान दिया हान राज दा समोहिक जीवन इसे अनुसार टालया जान दा है इस वास्ते देश दे लोग का अंदर सविदान दी पूरी पैंठ बनाई जान दी है इसनु पवित्तरतादा दर्जा दितता जान्दा है रवायती समात जांदर जेडी पूमिका तरम दी हुंदी सी आदुनिक राज्या अंदर ओही पूमिका राज दी सरकारी विचारता रादी है सविदान दी पदवी सेकुलर तरम गरंथ वाली है लोकान दे मनांदर इस प्रती गुड़ा विश्वाश ते पगती पाव पैदा किता जानदा है राज दे हरेक नागरिक नू सविदान दी पालना करनली मजबूर किता जानदा है इस दी उलंगना गंबीर जुर्म करार दिता जानदा है जिस बदले कठोर सजावा निश्चित कितियां जानदी हन इस तरह सविदान दे जरिये देश दे समुचे लोकान दा जीवन कंट्रोल ते नियमत किता जानदा है इसनों एक विशेश तरज उत्ते टारया जानदा है इहे कार जनरोल राजदियां रस्मी संस्थामा दुआरा ही नहीं नभाया जानदा बलकि गैर रस्मी संस्थामा जिमें की परचार परसार दे साधना अखबारां टेलिविजन फिल्मा आदी राजसी दलां वक वक वनगी दिया समाजी ते सब्याचारक संस्थामा ते संगठना दौारा वी नभाया जानदा है देश दे लोकां दे राजनी तक उदेशा ते विश्वाशा बारे आम सहमती पैदा करन दे सिर तोड यतन कीते जान दे हैं इस मंतवली संचार दे साधना, प्रेस, टेलिविजन, इंटरनेट आधी दी असरदार वरतों की ती जान्दी है राज दी जू अंदर रहें दे सारे लोकावलों सांजा नजरिया अपनों दी मागीती जांदी है बहु कौमी जा बहु सब्याचारी समाजा अंदर नेशन स्टेट सब्याचारक दृष्टी तो निर्पक नहीं हो सकती एहें बहु गिंटी दे सब्याचार दा मुझस्मा होंदी है स्टेट दा सब्याचारक तात एसदिया राज सी सनस्थामा राहीं इस दौारा सरकारी पाशादी कीती चोन राहीं अते चिन, खेतर, अर्थात, कौमी, नाइका, सरकारी उत्सवा, सरकारी छुटियां रहो रिता राजवल नो बक्षे जान दे इनामा ते सनमाना दे नाम करन आदी रूपा विच पर गट हुंदी है इस करके बहु कौमी जां बहु सब्याचारी राज दे अंदर सर्ब सांजे नजरिये दा अमली पाव बहु गिंती वर्ग दा नजरिया ही हुंदा है सांजे नजरिया पैदा करन दे अमल दुरान कट गिंतीया दे परिपेखा दे सब्याचारा नू गुठे लादता जानदा है सर्ब व्यापी नागरिक्ता दा आदर्श गुण दे दोश अजोके लिब्रल लोक तंत्री राज सर्ब व्यापी नागरिक्ता दे असूल ते अदारथान पाव व्यक्ती दा जनम किसे वी नसल जाती तरम अथवा आर्थिक वर्ग विच होया होए इक नागरिक वज्जों किसे नाल कोई पाखपात नहीं होना चाहिदा सार्यानू ब्राबर दे हाक मिलने चाहिदे हन। प्रन्तु इसनाल जम्हूरी ब्राबरी दा अदर्श पूरा नहीं होया। किमें? लिब्रल लोकतंत्री राज लोकानू केवल व्यक्ति गत रूप विच शेरी हक पर दान कारदा है। उना दे समूहे का हकां विशेश करके राजसी हकां दी कोई विवस्था महिया नहीं कारदा। व्यक्ति दी केवल इको राज दे नागरिक वज्जों पशान परवान किती जान दी है। गौलेयां किता जान दा है। प्रस्ति स्थानक वाद जान खेतर वाद वर्गे को ना देके इना प्रती ना पक्खी नजरिया पैदा किता जान दा है। सर्ब व्याप्पी नागरिक्ता दा एहे अदर्श इस समाजिक ताथनू अंडट कारदा है कि लोकां दियां पशाना बहो पांती हुन दियां हन। पब्लिक खेतर अंदर व्यक्ती दे वतीरे ते आचार विहार नू नरुदारत कारण विच उस दे सब्याचारक आतम पाव उस दे संसकारा विश्वाशां ते सब्याचारक कद्रा कीमता दा वड़ा हाथ हुन दा है। इस करके पब्लिक खेतर अंदर लोकां दी सब्याचारक पशान नू मानता ना देन दा मतलब पब्लिक ते राजसी खेतर अंदर उना दी हस्ती दे अती जुरूरी आंग उना दे सब्याचारक आतम नू नुमाइंदगी तों वांजिया करना है। पब्लिक खेतर अंदर उस दी संपूर्ण हस्ती नू नुमाइंदगी मिल जान दी है। इसे तरह क्योंकि नेशन स्टेट दा सब्याचारक मुहान बहुग इंदगी पाईचारे वाल ही हुंदा है। इसे तरह नेशन स्टेट काट गिंटी पाईचारे न सब्याचारक वितकरे दा पर मुक्स सोमा ते आसन होने बढ़ दी है। उस दिया नीतियां ते कानूना विचों वी चलक साकदा है। पाईचारे नू जन तक जीवन अंदर जेडे रूपा विच नुमाइंदगी दती गई है। उना विचों वी परगट हुना था दूसरे दे दूसरे पाण नू किस तरह पेशकिता जानदा है। ऐसे सुआल बहुत एहम हैं। फाति राज दे निर्माड दे सरजना दुरां दूसरे या दे दूसरे पाण नू किमें पेशकिता गया। सिखा ते मुसल्माना नू उना दी सब्या चारक पशान दू एक ताली कहतरे वज्यों वेखिया ते पेश किता गया सिखा नू जराइम पेशा कौम कह के उना प्रती तौस्बी पाव पैदा किते गया पशाना ते अधारत राजनीती प्रती ना पक्खी वतीरा ते पावना मा पैदा कितियां गियां दूसरे दे दूसरे पण बारे समझ ते पेशकारी राज ते समाज दियां संस्थामा दी कट गिंतियां बारे समझ बनौन विच निरनाएक तथ बनदा है इह संस्थामा कट गिंटियानू उना दे तार्मिक अकीदिया चिनना रवायतां ते रस्म और रवाज्यानू किस दृष्टी ते पावना नाल वेखनिया हनू इह स्वाल बहुत महत्तपुर्ण है पारत दी आजादी दे अंदोलन दोरान दो कॉमा दे सदा अंतवरुद जिस किसम दा त्वस्भी महौल पैदा किता गया देश दे बटवारे लई जिनानू जिस तरिके नाल दोशी करार दे के उसनू राक्ष बना के पेश किता गया इसनाल राज ते समाज दियां संस्थामा दा आम रूप विच्च ही मुसल्माना प्रती रवया ना पक्खी हो गया इक व्यक्ती दिया बहो गुणी पशाना दे ताथतों इनकारी होन दा अर्थ राज अंदरली समुच्ची जनतानू सब्याचारक पाखतों इक जिनसी समझना है विपेन सब्याचारां दी समाजी हकीकत नू अंडिट कारणवाली एह सब्याचारक द्रिश्टी विहूनी पहुँच उना काट गिंती पाईचारया नाल नया नहीं कारदी जिना दे सब्याचारक परसांग अनुबव जीवन शैलिया ते समाजी सब्याचारक कदर बहुँच गिंती नालों एहम रूप विच वक्रे हन लिब्रल लोकतंतरी राज अंडर समुचे लोकानू इकको जेहे नियमा ते पैमान्या नाल अंग्या जान्दा है एहे नियम ते पैमानने सब्याचारां दे संदर्ब विच उक्का ही निर्पक नहीं हुंदे इते हासक तौर ते यूरप अंदर नेशन स्टेट दी उसारी दे अमल दुरान सरकारी तौर ते मानता प्राप्त तरम ते पाशा ने पबलिक खेतर नू प्रबाशित करनवाले पैमानने दस्तूर कडे अते इनानू पच्छम दी हर वस्तू वांग सर्ब व्यापक पदर ते पर चलत ते स्थापत कारदता इस तरह हर जगा ही पबलिक खेतर नू प्रबाशित करनवाले पैमाने ते दस्तूर आम तौर ते बहुगिंती पाईचारे देही सब्याचार नू रूप मान कारदे हन इक वर्ग विशेश दे नजरिये नू रूप मान करनवाले माप दंडा नू सर् ते पर पेक खामोश कारदते ते सैजे सैजे अलोप कारदते जांदे हन इस कारके लिबरल डेमोक्रेसी अंदर कट गिंटी तारमक सब्याचार कपाई चारें दे पशान नू लगा तार खोरा पेंदा रहिंदा है अते हो सदीवी डार ते अस रख्या दे साई हेट रहिंद विरोध उते थोक रूप विच पाबंदी नहीं लोंदा बलकि विरोध दी मर्यादा पाशा ते हदा निश्चित कारदतियां जांदी हन इस दी उलंगणा बरदाश्त नहीं किती जांदी इस तरह देश अंदर एक जिंसी राजसी सब्याचार सर्जन दे चे तन व्योंत ब वरते जानवाले संद पूरव निश्चत करदते जांदी हन जदों पहला ग्यानात्मिक परवर्ग निश्चत हो गई ता विशलेशन दे नतीजे वी पहला ही निश्चत हो गई इस तरह राजदिया नीतियां कारजयां ते अमला दा विरोध सुरक्यत हदा अर्थात पूरी बेरहमी नाल कुचल दता जानदा है इस मामले विच राज दी सर्ब परवानत विचारता रादा आसरा लेके बहुत आसानी नाल आम सहमती हासल कार लेई जानदी है इस तरीके नाल हाकम वर्गावलों ग्यान दी वर्तों गल्बा स्थापत करन ते काइम रखन लेई कि जानदी है अशीश नंदी मुताबक सेकलर्जम कोई एकहरा निखड़े होया परवर्ग नहीं एहे पैकेज दा हिस्सा है पाव तरम नरले पराश्टरवाद जिस दा निशानना नेशन स्टेट दी सरजना कारदा है इस दा उदेश आम नागरिक नू मुढ तराशना है ता जो अपने जम्हूरी हकां दी वर्तों कुलीन वर्ग द्वारा खिची लच्मन रेखा दे अंदर ही करे अजेहा नागरिक जदो राज दी अलोचना कारदा है इस वरुद संग अर्श कारदा जां जांग भी लाडदा है ताहों मिथियां हो यां हद्दां तो बाहर नहीं ज जान ग्यान अते बस्ती करंदा अमल पचंते पुझी वाधी राजां दौारा पूरब दे मुलकां उत्ते बस्ती वाधी गल्बा स्थापत करंदी कि्रिया नीरोल राजसी जहां सैनिक नहीं इस विच्छ ग्यान दे पूरक रोल दा तात्थ बहुत एहम है ग्यान ने बस्त करन दे मुडले अमल पच्छमी ताक्तां वलों पूरब दे मुलकां उत्ते सैनिक जित्तां हासल कारन विच ही मदद नहीं किती इसने इस्तों अग्गे वद के पूरब उत्ते पच्छम दे गलबे नू सदीवी तेव देरे प्रभावशाली बनाउन विच निर्णायक पूमि मदद नाज समझन ते हल करन दी सिदांतक रीत अपनाले एह परवर्ग पच्छमी घ्यान साष्टर दी पैदाश हन् पच्छमी घ्यान दा जनम इस दे अपने सब्याचार्दियां समस्यामा विच्चों होया सी इसकार के पच्छम दा जो परवर्ग विदान है उस दे निश्चत हन जेडियां ग्यान पर नालियां सोच परबंद होरना थावाते जम्मे हन उना लई इह परवर्ग योग नहीं हन इना नाल इह ग्यान परबंद खीन ही सद होनगे इस तरह इना परवर्गां दे जरिये पच्छमी चिंतन ने गैर पच्छमी चिंतन उत्ते जित हासल कार लई उसनो अयोग करार दे के तिहास दे रद्धी दे टेर उत्ते सुट दता बस्तियाना देशां दे कुलीन वर्गां ने जरिये पच्छम दे अधर्शां दा आत्मी करन कार ले आता उना दी पच्छमी सामराजी ताक्ता नाल युद्ध नीतक सांज पैदा हो गई उदों वी जदों उहो राजसी पदर ते पच्छमी सामराजी ताक्तां दे गलबे तो निजात पौन लई राजसी संगर्षका रहे सांता उहो विचार तारक ते सब्याचारक पदर ते सामराजी ताक्तां दे गुड़े पाईवाल ते उपाशक बने होे सां इसकार के बस्तिवाद दा वर्तारा निरा पुरा पौतिक आर्थिक ते राजनी तक नहीं एहे बौधिक मानसिक वी है पच्छमी सामराजी ताक्ता ने अपनी आदुनिक ग्यान पर नाली दे जरिये पूरब दे लोकां खासकार के पड़े लिखे वर्गां दे मना अंदर अपनिया बस्तियां काइम कार लेगा पच्छम विच्छ रिजे पके संकल्पां ते पर वर्गां ने पूरबी मुलकां दे ग्यान पैदा करन ते वर्तौन वाले अदारियां अंदर पूरण मनता स्थापत कार लेग आशीश नंदी ने इसनू इंपैरलिजम ओफ केटेगरीज पाव पर वर्गां दा सामराज वाद किया है इसनाल बस्ति वादियां जड़ां वाद डूंगियां इस दी जकड वाद मजबूत ते इस दे पर बावदा दाइरा वाद मोकला हो गया पच्मी सामराजी ताक्ता दे सिद्धे राजसी गलबे दा युग स्माप्तो जान दे बावजूद पूरब दे मुलका अंदर विचारता रगते सब्याचारक रूप विच बस्ति वाद दी पर बावशाली होंद ते जकड बादस्तूर काइम है और जेह सामराज वाद हेठा कोई तसवरी कार्ज खेतर कई वार पच्छम अंदर जन में तितराशे गए संकल्प दुआरा इन्ने असरदा त्रिके नाल काबू कार लिया जान्दा है कि साड़ी चेतना चूं मौलिक कार्ज खेतर अलोप हो जान्दा है मिसाल वजों पच्छम विच जन में ते तराशे ग्यानात्मक परवर्गा ने पारत अंदर चंतन दे खेतर अंदर इसकदर सर्ब परदांता स्थापत कार लई है कि किसे वी समाजी ते राजसी रुजान अते वर्तारे नू समझन लई सुते सदत अन्यवा पच्छमी परवर्गा दी वर्तों की तीजान दी है उना दे दमाग इना परवर्गा दे कैदी बाणगे हन किसे काट गिंती पाई चारे वल्लों अपनी होंद ते हस्ती नू बरकरार रखन ली पर गटाए सरो कारां ते तुरंत फिरका प्रस्ती ते पैरोकियलिजम दा ठपा लादता जान्दा है पड़े गुडे विद्वाना तो लेके संपाद का पत्तर कारां ते तुछ जहे कालम नवीसां तक सबना वल्लों इको तरादी कसी पिटी पाशा वर्ती जान्दी है पीड़त पाई चारे दे नुकता नजर नू समझन ले कोई तरदद नहीं किता जान्दा पार्ती राज विचारता रा राज सी एजंडा ते अमल बस्तीवादी राज दी स्ठापना तो पहला पार्ती उप महादीप अंदर कौम ते राश्ट्रवार्ण दे परवर्ग बिल्कुल अजनबी संव इस तो पहला उप महादीप अंदर नेशन स्टेट दा कोई तसवर पूरब बस्तिवादी शाहित अन्दर पारत दी एकता थे अखंडता दा किते कोई जिकर नहीं इना पर्वर्गां整 वाक अंशादी वर्तों बस्तिवादी राज दे दुरान पारत बारे बस्तिवादी ग्यान दी रचना दे अमल नाल जुड़ के अरंब होई पार्ती कुलीन वर्गा ने पच्छमी अदर्शां दा आत्मी करन कारलिया सी यते पारत दे सब्याचार्दियां समस्यावानू पच्छमी ग्यानात्मिक परवर्गां दी मददनाल समझन दे हल करन दा सिदांतक दस्तूर अपनालिया सी उनाने वाद विरोधी राष्ट्रवादी अंदोलन दी मुखता रातों लेके हर वनगी दिया उपता रामा ते उल्टता रामा वी इस मसले ते इकमत सान उधार पंथियां हिंदू राष्ट्रवादियां समाजवादियां करांती कारियां ते मुस्लम लीगियां समेत सार्यानू न मन मोहक लागदा सी नेशन स्टेट दे माडल विच पूरन ते कटड शर्दा ही देश दे बटवारे दा बुन्यादी कारण बनिया पारत ते पाकिस्तान दोवाही देशा अंदर राज नू आधुनिक नेशन स्टेट दा जामा पहनों दी सदान तक सेध तारण किती गई फर् राश्रवाद ते तरम निर्पेख वाद दे परवर्ग जनम ते मूल खासे पक्खों यूर्पी होन दे बावजूद सर्ब व्यापी बन गई हन पर पारतंदर इना ने नवेकले लच्छन ते अर्थ ग्रहन कार ले हन पच्छमंदर कौम नो एक तरह दी सब्यक बरादरी दे रूप विच संकल्पया गया सी पर पारतंदर अजिहा नहीं होया ना हो साकदा सी जिड़ा समाज हजारा सालां तों पके तोर ते जात पाती वंडा वखरेमिया ते विरोधा नाल ग्रैनिया होया है जिसनों ब्रामनवादी तर्म शाष्ट्रा वल्लों मन्जूरी दती गई है उस समाज दी सब्यक बरादरी वज्जों कल्पना के में किती जा साकदी है एकता बगैर कौम दी कल्पना नहीं किती जा साकदी अते समाजिक बराबरी एकता दी जरूरी शर्थ है इस तो भी ना समाज अंदर पाई चारे दी पावना विक्सित नहीं हो साकदी इसलिए पारत अंदर जित्थे वर्न आश्रम तरम दे वितकरे पूरण फलसफे विच्चों जनमी जात पाती विवस्था ने समाजिक ना बराबरी नू पक्का संस्थाई रूक दे दता हुया है उथे कौम दी संकल्पना करन लई एकता दा कोई वक्रा सूतर टूंडणा ते इसनो योग ठहरोना जुरूरी हो गया सी इस जोरदार लोड विच्चों पारत दी एकता दा अदार इस दे तलक में मुढ कदीमी हंडन सार अनूप तात विच लब्या गया पारत दी सता हेठली रहस में एकता नूप परमान युक्त करन लई एक खास पांत दी परमप्रा इजाद किती गई हिंदू तरम बारे एक खास तरा दे मत नूँ उच्याया गया इसनो पारत दी जात दी सर्ब व्यापी खासियत वज्जों पेश किता गया पारत अंदर पैदा होए बाकी सारे तरमानों इको महान पारती रुहानियत दे ही बिखरे रंगा नाल तश्बी दती गई इस तरीके नाल शुरू तोही राश्रवाद दे सार अंचनो एकता दी समस्या नाल जोड दता गया एकता श्रोमणी सरोकार बन गया सारे अरसे दुरान राश्रवाद दी प्रवचन अंदर एकता दा कथा पर संग छाया रहा इहे राश्रवाद दी प्रवचन दी पर दा आंसर होने बड़ी इस अनुसार समूहा पाईचारियां विचले वखरेमिया नू एकता ली खतरे दे रूप विच देख्या जान लगा इस नाल सब्याचारक वन सुवन्ता प्रती असेहन शीलता पैदा हो गई इसनू एक समस्या समझिया जान लगा जिस्दा प्रोसेयोग हल विशेश ते अनेक पशाणा नू एकको आम सांजी ते वडेरी पाती पशाण दे कलावे विच लैके पर बावहिन कारदेन दे मंतर विच लब्या गया इसनू अनेकता विच एकता दा नाम दता गया एकता दी एहे ब्रामन वादी तारना कप्ट पूरण है एहे बहो वादी होन दा पुलेखा पौंदी है पर हकीकत विच एहे एक वादी है एहे उए अनेकता नू राद नहीं कारदी ते ना ही अनेकता नू पैंदी सटे ही खतम कारदेन दा टीचा मित दी है यह अनेकता नू परवान करन दा पुलेखा पौंदी होई हकीकत विच अनेकता नू सहन करन दा अंदाज तारण कारदी है इस दी अनेक तो मुराद इक दा ही बहो पांती जहूर है जा अनेक दा इको संयुक्त सालम समू विच कटाओ करन वी हो सकदा है अनेक इत्थे ब्राबरी दे सूतर विच नहीं बज्जे होए उखो दर्जा बंदी दी वितकरे पूरण मर्यादा विच बज्जे होए हन अनेका पारदिया बहुपांती परमप्रावा दी होंद नू उमे अपरवान नहीं किता गया पर उना नू एक हिंदू परदानी सेयुक्त सर्ब पार्ती परमप्रादा ही बहुपांती जहूर कहके उना दा दर्जा दोम का दता गया है विपनता दी गल कर्न वेले वद जोर इकता ते सर्ब पार्तियता उत्ते दता जान्दा है एहे चतराई ते पेद पाव ब्रामन दी मूल फितरत है ब्रामन वर्ग नू उमे अनेकता नाल कोई समस्या नहीं उस दा पर मुख सरोकार अपनी सर्ब उचता अपना श्रोमनी दर्जा काइम रखना है पुरातन समाज अंदर उसने अपना एहे विशेश रुतबा यकीनी बनों लई समाजी उच नीच दा पाखपाती सदांत सर्जया जिसनू सर्ब परवानत बनों लई दैवी परवानगी ना जोड़या गया बदलिया हुई या हालता अंदर उसने अपनी सर्ब उचता बरकरार रखन ली पाती राश्रवादी विचारता रादा नवीन हथियार सिर्जया ते इस दी मनता स्थापत कर दती गई ब्रामन वर्ग ते इस दियां सहयोगी स्वर्न जातियां कोड़ों एहे हकीकत पुली होई नहीं के आदुनिक काल अंदर काट गिंती तर्मादी हस्ती नू जिसमानी रूप विच खतम कर सकना संभव नहीं काट गिंती तर्मादी होंद नू सहन करना उना दी मजबूरी है चाहत नहीं इस करके उना ने एकता दा अजेहा सूतर सिर्जया जिड़ा विखन नू सारे तर्मादी बराबरी ते शांत मई से होंद दा पुलेखा पूंदा है पर हकीकत विच काट गिंती तर्मादे मुकाबले बहुग गिंती हिंदू तर्मदी पर मुखता यकीनी बनोदा है इहे ताथ बहुत चत्राई नाल चुपा लेया जानदा है कि एथे मसला वक्ष वक्ष पाइचारें विचकार सिर्फ शांत मई से होंद दे पाइचारे दा नहीं मसला उना दे सर्ब जनक रुत बेदा है बुनियादी सुआल इहे है कि आपस विच मिलजुल के अमन चैन नाल रहे पाइचारे की पबलिक खेतर अंदर बराबरी दे पदर ते रहे हैं पारत वर्गे बहुपांती देश अंदर वितकरे दे सुआल नू इस नजरिये तो वेख्या जाना चाहिदा है तार्मिक कट गिंतियां वलों पाती राश्रवादी विचारतारा नू परवान करन दा अर्थ बहुपांती पाइचारे दी अथोरिटी ते इस दे सत्ता दे चन कबूल करना है जिस दा पाव बहुपांती दे मातहित बढना है मात हैत बननदा अर्थ होली होली आपनिया विलखन तावानू तया के बहुग इंटी विच समिलत हो जाना है फिरका प्रस्ती दी तारना ब्रामन वाद द्वारा सिर्जे गए एकता दे इस तसवर विच्चों फिरका प्रस्ती दी निवेकली तारना पैदा होई जिस दी जड पूरब वादी परवचन अंदर लगी होई है पार्ति उप महादीप दे समाध जी ते सब्याचारक यथारत दी व्याख्या पच्मी चिंतन दे दवैत वाद सेकुलर ते स्थानक पशाना विचका आर पर चलत दुवंड दी मदद नाल किती गई जिस अनुसार पारदी जू अंदर रहनवाळे सारे पाई चारेयां दी सर्ब सांजी हस्ती नू नैशनल राश्टरी कहा गया ते किसे विशेश पाई चारे वल्लों अपनी निवेकली पशान ते सुतंतर हस्ती दे दावे नू फिरका प्रस्ती दाकुना दे दता गया डाक्टर पीमराव अंबेदकर ने स्वर्न जाती हिंदू हाकमा दे काट गिंतियां प्रती अपनाए इस कप्ट पूरण ते पक पाती रवये दी अलोचना इना सक्त लफजां विच कीती सी पारत अंदर काट गिंतियां दे माडे नसीबा नू पाती राश्रवाद ने एक नवास दांत विकसत कार लिया है जिसनू बहु गिंति दे अपनिया इच्छामा अनुसार काट गिंतियां ते राजकरन दे दैवी दिकार्दा ना दता जा सक्दा है काट गिंतियां वल्लों सत्ता विच हिसेदारी दे दावे नू फिरका प्रस्ती दा कुना दता जान्दा है जदों की बहुत गिंती वल्लों समुची ताकत उते जफा मारनू राश्ट्रवाद दी संग्या दती जान्दी है इस तरीके नाल सेकुलरिजम कट गिंतियां दे खिलाफ सफल साज़िश होने बड़ी है मुडतों ही पारत दी आजादी दा संग ग्राम एकल राश्टरी चंडे हेट लड़ेया गया बस्तिवाद विरोध दी राश्टरवाद दे चंडे हेट इस तो इलावा किसे दूसरे राश्टरवाद विशेश करके कट गिंती पाईचारें दे राश्टरवाद नूँ शिरिक के ते विरोध दी पावना नाल विख्या गया इसनों एकता काती ते राश्टर विरोध दी कहके पंडेया गया इस दे खिलाफ तुअस सभी महाल पैदा करन लेई इसनों बस्तिवादी हाकमा दी पाड़ो ते राज करो दी कुटल नीती दी पैदाईश गरदानिया गया एहे समझेया ते स्थापत कारदता गया कि बस्तिवाद विरोधी सैकुलर राश्टरवाद पारदे सबना लोका ते पाइचारया नो एकता दे सूतर विच बांदा है जदों की किसे विशेश तार्मिक पाइचारय दा राश्टरवाद वाख वाख पाइचारया विचकार तारना होर मजबूत ते मकबूल कर देती एक हैरी ते एक तड़ पारती कौम दे संकल्प दिया बुनियादा पकिया करन ली मुस्लम लीग दे दो कौमा दे सदांत दे खिलाफ लगातार तुआ तार ते जहरीला परचार किता गया बस्तिवाद विरोधी राश्टरवाद हक हकीकत विच महीन पड़ दे हेट छुपया हिंदू राश्टरवाद ही सी पारत अंदर तारम निर्पेख वाद नू यूरप नाड़ों बहुत ही वक्रे अर्थां विच अमल चले आंदा गया एथे मुडतों ही जिड़ा तारम निर्पेख राश्टरवाद विक्सत होया ओ हो हकीकी अर्थां विच कदेवी तारम निर्पक नहीं सी ओ सनातनी तरम दाही राश्टरी करन सी इस तरह पुरातन हिंदू समाज अंदर जात पाती विचारता रा ब्रामन वर्ग ते इस दियां सहयोगी स्वर्ण जातियां दा होरना वर्गां उते समाजी गलबा यकीनी ब उसे तरह बदली होई हालत विच बस्तिवाद विरोधी तरम निर्पेख राश्टरवादी विचारता रा पार दे सारे लोकां ते पाईचारयां उते ब्रामन वर्ग ते इस दियां सहयोगी स्वर्ण जातियां दा राजिसी सब्याचारक गलबा स्थापत करन दा कारगर हत इस तरीके नाल रुवाइती गलबा वर्गां दे समाजी राजिसी हितां दा राश्टरवाद दे रूप विच रुपांत्रन हो गया इहे तरम निर्पेख वाद दे नाहेठ नरम हिंदू तव ही सी ते है इहे कट गिंतियां नू राश्ट्री जीवन चों खाज करन दा रा सकदा है पर कट गिंतियां नू तरम नरलेप वाद दा कंडियारा पाके उनानू हाशिया ग्रस्त कर दता गया इस करके एथे हिंदू तव दे ही दो चेरियां दो पैंतरियां विचकार कश्म कश चल दी आ रही है नेशन स्टेट बहु गिंति वर्ग दी ताना शाही है कट गिंति पाई चारे नू स्टेट ते बहु गिंति पाई चारा दोवादी रडमी तक के शाहियते दोवादी कडुजे नाल रालगड होई विचारता आ रादा सामना करना पैरेहा है हैजमनी दी राश्रवादी राजनीती ने पुरातन ब्रहमन वाद दी जगा ले लई है तरम नरलेप राश्रवाद दे इस अंतरीव हिंदू तवी खासे दी वजाकार के बस्तिवाद विरुद संगा अश्दे अमल दुरान हिंदू राश्रवादी कटड वनगी दी तार नूं हिंदू समाज अंद्रों बौता उच्छा जनक राजसी हुंगा रा ना मिलेया एहे हाशिये उत्ते ही रहा अजाद पारतंदर वी लम्मे समय तक इहो स्थती बनी रही तरम निर पक्ता दे लबास विच नर्म हिंदू तव हिंदू जनता दिया सब्याचारक ते राजस कि देश अंदर एक जेहा राजसी वर्ग पैदा हो गया है जिड़ा स्टेट नाल समती वेलेवी ते असमती वेलेवी दोमा ही हालता विच स्टेट दी ही पाशा बोलदा है इस पद्दर ते तरम नरलेप वाद उस व्यक्ती जा समूदा पशान चिन है जिड़ा पार्ती रा अगरिकता दे योग नहीं हन दूज़ा एहे यकीन की जेड़े एहे पाशा बोल दे हन सरफ उना नू ही एहे निरना करंदा हाक है की खरे जमहूरी असूल केड़े हन अते हकूमत कारी ते तारमिक सहन शीलता तो असली पाव की है इस वर्ग विच हिंदू तविये उदार प अखरे नहीं हन ओ अलग लग पाशा बोल दे होए वी इको पाशा बोल दे हन देश पगती ते गद्दारी दी हिंदू वादी तारना बरतानविया ने पारत अंदर मुसलिम राठ शाही कोडों सत्ता खोही सी इस कारके बस्तिवाद दे पहले दौर अंदर बस्तिवादी हा हाकमा ने अपने राज दी मजबूत्ती ते स्थेता लई मुसलिम राठ शाही नू बलहीन करन दी रननीती अपनाई इस विचोना सामने हिंदू कुलीन वर्गनाल सांज प्याली पाउंड दी जुरूरी राजसी लोड पैदा हो गई सी इस तरह लग पग एक सदी तक बस्त पर पूर लाब उठाया बस्तिवादी हाकमा दी मदद ते सरप्रस्ती दी बदौलतों ने अपनी समाजी आर्थिक हैसियत विच चोखा इजाफा कीता प्रंतू अठारा सुसत वंजा दे कटना करम ने इस समीकरन नू बगाड दता हिंदू कुलीन वर्गाली पहला वांग बस्तिवादी राज दी पुष्ट पनाही दा आर्थिक दे राज सी लाब उठा सकना संभव ना रहा दूजे पासे हिंदू सवर्न जातियां दी आर्थिक लुटखसूट ते समाजी गलबे दे स्ताय दलत ते आदिवासी वर्गा ने इस स्थती दा फाइदा लेंदे बहुत गिंती दिया गलबा प्रस्त रुचियां तो अस रखित महसूस का रहे काट गिंती तार्मिक पाइचारे अंदर वी अपने बचाओ वास्ते बस्तिवादी राज दी हमायत ते ओट आस्रा लेंदा चुका पैदा हो गया इसनल हिंदू उच जातियां अंदर साड़े ते शिरिके दी आगबाल उठी उनाने अपने हित्तां देन कूल देश पक्ति ते गद्दारी विच कार निखेडे दा लाहेवन दा सूतर काड़ लेया बस्तिवादी राज दे विरोधनू देश पक्ति दा सन्मान योग लकब देदता गया ते बस्तिवादी राज नाल कि किसम दे सहयोग नोदेश नाल गद्दारी दा राजसी को कर्म करा देदता इस तरह बस्तिवादी राज दे विरोधनू परम विशेश गोन दा दरजा देदता गया हिंदू स्वार्ण जातियां वल्लों बस्तिवाद विरोधी संगर्ष अंदर दूसरे नों पंडण लेई इस सूतर दी निर संकोच दे निरलज वर्तों कीती गई अजेहा करनवेले लगपाग 100 साल तक हिंदु कुलीन वर्ग दे बस्तिवादी राजनाल रहे अपनत परे रिष्टे दे पाई वाली दे अनसुखा में ताथनों मकारी नाल चुपालया गया मुड़तों ही पारत अंदर बस्तिवाद विरुदी संगर्ष दी अगवाई स्वर्न जाती हिंदु कुलीन वर्ग दे हत्था मिच रही इस कारके पारती राश्रवाद दा समुच्चा बिर्तांत इस वर्ग ने ही सरजया इस बिर्तांत ने पारत दे पिलिटिकल स्पेस उत्ते इस कदर सर्ब पर दांता स्थापत कार लई है कि हर वनगी दिया राजसी ताक्तां हिंदु तवियां तो लेके खबे पक्छियां तक दस मुच्चा राजसी अमल विहार इस बिर्तांत दा अनुसारी है राश्रवादी पर वचन दे जरिये उच जातियां द्वारा सरजी गई राजसी पाशा आम लोकां दे मुहां ते चड़ गई है जोदों भी कोई राजसी मसला समने आउदा है ता उहों बिना सोच विचार किते आप मुहारे ही इस बारे चटपट अपना नजरिया बणा लेंदे हैं इस विच मीडिय दी पुमिका सब तों वाद दोश पूरण है पारदे मेंस्ट्रीम मीडिय दे खासे नाल सबंदत दो ताथ बहुत महत्त पूरण हाँ इक अकट सचाई एहे है कि इस उत्ते वड़े सरमाएदार कराणया दा पूरण गलबा है दूज़ा एना ही एहम सच एहे है कि इस अंदर हिंदू स्वर्ण जातियां दा बोल बाला है गैर हिंदू ते गैर स्वर्ण जातियां दी हस्ती बेहद निगुनी है इसकार के एहे मीडिया मूल रूप विच पारत दी उच जाती हिंदू कार्पुरेट स्टेट दी ही बोली बोलदा है इह राश्रवाद दी प्रवचंदा पर्मुख वाहक अते आम लोकां दे राजसी विचारानों पर बावत असल विच प्रिष्ट कार्णवाळा पर्मुख साधन है हाकम वर्गां दी विचारतारानों आम लोकां विच मकबूल बनोण ते उना दे मना अंदर इस दियां डूंगियां जडा लोण विच सिख्या पर नाली दे नालो नाल मीडिये दी पूमिका वी ब्राबर एहम है इह पार्ति राज दी विचारतारा दे पर्मुख ततां संकल्पां तार नामा ते वाक अंशानों लोकां दे मना अंदर डूंगे उकर दंदा है जिसना लोकां दी सुतंतर सोचन दी समरथा खतम हो जान दी है ते ओहो अन जाने ही हाकम वर्गां दे पिछ लग बन जान दे हन इस पर थाए अशुतोश वार्षने दा एही कतन बहुत अर्थ पर पूर है चेतना दे कुझ रूप मना अंदर इन्य डूंगे उकर जान दे हन की मनुखी जीव छेती किते उना दिया खतरनाक अर्थ संभावनावा जाँ जड़ा बारे स्वाल नहीं काते राजनीती दे मेंस्ट्रीम सभ्याचार अंदर ले कुझ कुझ जीवत संकल्प जीवे राश्रवाद राजसी एकता ते अखंडता कौमी सुरख्या तरम निर्पकता संपरदायकता जातवाद खेतरवाद पाशावाद दैश्त गरदी विग्यानक तरक शीलता विकास आदी पारदे पबलिक जीवन दा तांचा सरजदे हन एह संकल्प पारती स्टेट दी पारू विचारतारा दी संचना करदे हन अतेना दे जरिये एह विचारतारा मद वर्ग दी चेतना अंदर जड़ा लोण विचे सफल हो जान दी है एह संकल्प ही मेंस्ट्रीम अकादमिक परव बक्षन वाड़े चिनना रूप का ते इस्त लाहां दा व्यापक पेमाने ते पर चार परसार कीता जानदा है। उननों लोकां दी आम बोल चाल दा हिसाबना अदता जानदा है। इस तरिके ना लोकां दे राजसी अमल विहार नू दिशाबद कीता जानदा है। देश दे हर व्यक्ती दी हस्ती नू इस सूतर दे जरिये प्रबाशित कीता जानदा है। कि साब तो पहला हो पार्ती है ते उस तो बाद ही हिंदू से खजाम मसल्मान है। इह सूतर नेशन स्टेट दा नीती मंतर है। आजादी दे संगाश्दुरान इसने हिंदू राश्ट्रवादी ताक्ता दा वड़ी पदर ते राजसी पक पूर्या ते आजवी पूर्दा है। बहुगिंती दे सब्याचार नू उच्छाहत करना कट गिंतियां नू इस मुखतार विच्छे जजब कर देन दे मंतव नाल उना उते दबापोना आते नालो नालो उना नू मादी लालच ते नैतिक हला शेरी देनी कट गिंती पाइचारियां दे खेंड पकर जान दा बन जान दा है इस अमल नू रैडा करन ली स्टेट दे बहुगिंती पाइचारे वलनों कट गिंतियां अंदर ले लिबरल ते सेकलरिस्ट तता नू उचेचा उच्छाहत किता जान दा है उना नू आदियां रुतबयां अते इनामा सनमाना दा चोगा पाके प्रिष्ट कित जान दा है जिस दे फल्स रूप औहो बहुगिंती पाइचारे दे आग्या कार ते खैर खुआ बान जान दे हन अते काट गिंतियां नू वर्गलोन वाले एजंटां दी पूमिकान बौनी शुरू कर दे हन पारत अंदर आजादी तो बाद इतिहास रिचना दा कार जमुख तो और ते लिबरल ते खबे पक्खी सेकुलरिस्ट इतिहास कारां द्वारा ही किता गया क्योंकि पारती राजदा पर मुख राजसी एजंडा पारत अंदर सर्बसांजी कौम ते नेशन स्टेट दी सरजना करना है इस करके अतीत नू इस समकाली राजसी लोड़ दे दिरि आसकार अतीत दा जो अक्स चितरदा है इस राही उह वर्त मांदी सेवा कारदा है सो आज जसी एह पहला पाग पना नंबर बती तक ही पढ़ांगे तानवाद जी वाहिगुर जी का खालसा वाहिगुर जी की फते